बच्चो जब आपका वेकिशन कर जाता है तो बहुत सारे बच्चे एक जगे से दूसरी जगे तक जाता है बच्चो अपने मामा के गार ना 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 मी जी के ग कर databases के स्थेशन पर वे ऋपकिनिक पर कर जाकर आते हैं जब मार शूमा रही जोलीग बचलते हैं तो आपने पड्रेक्च एक जगे से दूसरी बचने तक को एजना होता है उसे हम ट्रांसपोर कहते हैं और अब कोरूना की चो करने है अब में हमारी सेटी के लिए सोशल डिस्टेंसी मैट्ट करना है हमें नहीं पर भी आने जाना है कि यह नहीं Allowed है हमें धरत मेरी ले-लेणा है तब हम क्या करते हैं , तब हम अपने रिलेटिउर्स से और कुछ बाते करनी होती है तो मोबाल्स करते हैं यहां तो यह हो गया Kommunikation तो आज 6 चैटर में हम बात करेंगे transport and ejumation यह दोनों चीज़े जो है आज की हमारी रूटीम में हमारी वाइप्राइब लगते हैं ना तो कोई भी इंसान लगते बैठके पूरा टोड़र वाग कर सकता है और ना तो बिना बोले उसका काम चलेगा हम वाग फ्रोंग भूंजरू करते हैं लेकिन हमें अगर घर भी अपना है और हम घर पे काम भी कर रहें तब हमारी डेली नीट के लिए कुछने कुछ चीज़े बंगानी होती है तो वो चीज़े भी हमारे पास में थूँ ट्रांस्पोर्डेशन पहुचती है तो आज हम इस चाप्कर में ट्रांस्पोर्ड और कमिनीकेशन को स्क्थ बाइ स्ज़ेते के सबसे पहistoire, हम चाप करते हैं ट्रांस्पोर्ड ट्रांसपोर्ड में एक प्लेस कर दूसरे पलेस टर जाना अना या पर वस्तों का वूर्ण स्थृ आप सी दूसरे टाइस तक पहुचाना उसी का जलता है Transports जलता है अगर रीकना परसने के आना राशिजिने के पर आना रहा हो सकते हैं तो पेर्लो त इस तक प्रेंट लेंड ऐसे लेकना है === जिसे आप भी अपने गरों से स्कूल तक आते हैं, तो या तो आप खुद से आते हैं, या स्कूल बस करते हैं, या बैल से, अटो रिक्षा से, या आपके पैरेट्स सब को अगर पासते हैं, तो पैडल चल के छोड़ जाते हैं, अगर आप भूर रहेते हैं, तो पैरेट्स अ उसारे हमारे अमार पर भूशय मुना होना Sub Node ऑनिे पहले हमारी के चाहिस पर अपर स़ाधय के जैज जोड़ता है एक स्टेट कर साध्य में समय है। दूसरे होते हैं State Highlands, पर्टिकुलर पुसी भी स्टेट का एक सिर्थी से दूसरे सिर्थी तक विलेजेस का कनेक्ट होने के इनी जो बोर्स होती हैं, वो होती है State Highlands, दूसरे होते हैं अर्बन या कांध के वोर्स और जो शुकर होते हैं तो बहुत हैं अगर डाबर्च और यहां के सटके हैं, अगर डाबल्च नहीं दूसरे हैं, तब यहां के सटके होती है। और जो सड़क से चटलेवादे होते हैं, उन्पों साइड साइड पर माइल स्कोंस कदे होते हैं, माइल स्कोंस के उपर किरोमेंटर अबा पर्टिकुलर प्लेस होता है, उसका नाम भी लिखा होता है, और एक यह नया concept भी अगली कुछ वाशों से इंडिया में देख रहा गय और एक्सप्रेस हालेज होता है, वो पर्टिकुलर इसी स्टेट के जो सड़ीज को कनेक्ट करता है, और उसके बीच में बहुत धंगा रूप जो होता है, उसको बहुत स्मूधली रिजाइन करने कान करके बनाया गया है, उसमें ओवर प्रॉसिंग नहीं होती है, या जो होती है, या चट्रावाले को होती है, वो comfort के साथ में speedy हो जाती है, तो कि वहाँ पर जो छोटे-छोटे कालिया को गेरे होती है, वो सब नहीं जा सकती है, तो speedy बहुत अच्छा जोता है, और रूप क्वालिटी बहुत अच्छा होता है, तो बहुत speed में distance जो है, उसक कवर किया जा सकता है, उस exam से हमारे countries में expressway बन चुके है, और बहुत सारे इसी दीज में अभी devastating ही है, अब हम बात करते है, roadways और railways, जो कि याई transport बाता है, roadway मैंने बता दिया, आपको सटके, और अपने railways, अपने railways का भी network बहुत बढ़ा होगा, देखना होगा, बहुत बड़े बड़े जो शहर है, most of सभी शेयरों में बारते और बहुत सारे बाहों तक भी railways का नेटवर्प फैटा होगा है, इंडिया नेटवर्पे का जो नेटवर्प है, वो वर्ड में, 4th place पर आता है, इतना बड़ा railways नेटवर्प है, और इसके रूम, पैसेंजर्स को, या व्यात्रियों को एक प्रेस से बुसरे प्रेस कर जाने का काम होता है, otherwise जहां पर भूर्प या सामान को एक प्रेस से बुसरे प्रेस कर पेजने नहीं नहीं, इंडिया नेटवर्पे का काम होता है, साथ ही अगर लेटर्प होगे रहे, जो चितियां हम लिखते हैं, या पर नौटीस वोके रहाते हैं, जो हमारे गार कर डाप्टिटाप से आते हैं, वो में जर्विसेज भी इंडियन रही बेच हो है, वो हमें प्रोवाइड करता है. अब अमबार करते हैं, वाटर ट्रांस्पोर्ट, यहाँ जो वाटर ट्रांस्पोर्ट है, यहाँ दुनिया का सबसे पुराना ट्रांस्पोर्ट सिस्चन है, और यहाँ काफी सस्ता भी पढ़ता है, पुराने होने के साथ का, यहाँ सस्ता भी पढ़ता है, वहाँ इसमें समय ज्यादा बगता है और जो water transport है ships में या boat में या भूने केरिया बजाते हैं तो cruise में भी होता है और यहां भी दो तेलिए का होता है एक होता है inline water transport system एक होता है shipping water transport system inland country होता है जो की fossilized से चलता है हमारे की country के अलड़ा कोश मत्तब जो किनारे होते हैं समुद्र के या बही दियों के वहां पर जो मारे देश के अंदर ही होता है वहां inland होता है और जो overseas मत्तब हमारे country से other countries के लिए जो ships मगेरे जाते हैं वह shipping होता है water transport का एक different type है दोनों ही जो है water transport है पर internet मत्तब हमारे country के अंतर और overseas मत्तब हमारे country से बहर की country से लिए इसके लिए ports बने होते हैं तो इंडिया में 11 बड़े port है और 139 के करीब developing चोड़े port से जम्हा से एक प्लेस से दूसरे प्लेस by water हम transport कर सकते हैं अब हम बात परेंगे air transport एर ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा मिला बढ़नम होते हैं एर ट्रांसपोर्ट बहुत फास्टेस means of transportation हो गया यहां पॉस्ट्री करता है लेकिन यहां ताहीं को सेयर करता है इसलिए के आज के तारिक में बहुत popular है और इसके भी दो टाइक के सिस्टम चलते हैं एक जो होता है ट्रमस्टिक मतब हमारे कंक्री के अंदर और एक होता है इंडिनाशनल जो की हमारे कंक्री को बढ़ के इसरे कंक्री के सिटी से जोडता है एर इंडिया का ऑफीशियम्ट एल दायाइस इसके अर्ढ़ाबत अधर भूजन घरलैस इसके के अनुसमे तबी क्वारे को पर पर अपना मिद अनुस्टम भी नेवल्ट के जैसे इंडियन रलडाइस, स्पाइस जैट यह जो है वैड़ारिस वहाइट यह भी डोनेस्टिक लावार पर और इंडरनेस्टिन लेवल पर अपने पैसेंजर्स भी ले जाते हैं और गुड्स को भी ट्रास्पोर्ट करते हैं इसे जो नवाईयां हो गई या पर पैशिबल आइटंस वो कराब हो जाते हैं आइसे जीए जो ट्रास्पोर्ट के दिन बहुत लंबे सो करद अगर पहुंचेगी तो अराब हो जाएकी वो एयर ड्रास्पोर्ट के दिन बहुत ईजीली कम समय में एक ऐसे दिश्रे प्लेस सकते हैं तो अब हम बात करेंगे, हमारे जितना भी ट्रांस्वोग सिस्टम है, वो दिन पर दिन वैल डब्ड़क है, और दिन पर दिन पर और एडवांस होता जा रहा है, नेकिन इसका एक ड्रॉबर भी साथ में आता जा रहा है, वो है ट्राफिक प्रॉब्लम्स, सर्कोबर भी आप प्रापिक हो जाता है, अंजिशन हो जाता है, इसको हमbellते है क्या अफिजहार् हो जमने जाता है, मतंद। बहुत घंबे समय करें खुड़क सब्सक्राव करें, हमें डॉइत करना पड़ता है, आ सांब उसनियर जा रहा है क्योंकि लोग चो तो, भुट के देहा है साथ हमो तो जो रोड है वो तो इतना की है जो अर्सों से है नेकिन उसके उपर चलने वाले जो विकल से है उनकी जो नंबर विकल से उनको बढ़ गए है इसलिए बहुत ज्यादा ट्राफिक कंजिशन देखा जाता है तो इसका हमारे पास में अगर हमको टाइं से रहता है तो दो सुल्मूशन अमारे का समगे हो सकते हैं या तो जो रोड है हमारी जो समते हैं उनको चौडाते दिया जाए तो सबको ओपन स्पेस्पी देखा अपने विकल को बिकार लेकिए और अगर हम यह नहीं कर सकते हैं जिनकी जत्शंत्य प्रहट होगा है जिसके अपोरिक गीर्वंध की मात लपसे लोगल एपनिस्ट्रेशन की तरभ से स्ट्रेक्शन की लिए, जे तो बसष हो सकती है या फी ट्रेइन की फास्निटी हो सकती है 很 paintings कते ने वो एक आनिक टान्सेंट होता है चैसे जो बड़े शहरे ने रहा रहा है यहां पर लाइक बैकलॉर, हैजराबाद, इल्दोर, आंगो, रखनाओ, वहां पर मैं जाम लिएगा कि बहुत सारे जो बड़े शहरे ने वहां पर इंडर्न वस्क शिस्टम चलता है जो ही पब्लीकरी लोग एक प्रेसे विज़े दर्फेस कर जाने के लिए यूज करते हैं इनका अर्च होता है कि रहा भी अफोरेबल होता है और इनका जो टाइमिंग्स दो होते हैं इनकी जो बस्क आउपर्स होते हैं इस सब्सक्राइब मैलेज होता है इसके पब्लीक इनको ट्राइल करना इंसे पसंदी करती है अब जो मेट्रोपॉलिकल सिटीस हैं मेट्रोपॉलिकल सिटीस जो है डैनी, कलगता, मॉंबई और चैनली यहां पर मेट्रो रेस भी चलती है सब्सक्णाराइब भी बहुत स्पीर में चलती है, հिधा सं फॉआ बहुत स्फेड पॉपुली को एक प्रेसлять दूसरे रेस का ट्रांस्पाड़ पाड़ू में बहुत कुरूथ ड़ это और मंभई जो़ लें वहाँ अपर जलती है यह से हमारा और वा करहा प्राफिक का प्रॉब्लम उसके रखेंगे या तो सब्सक्राइब बढ़ानी चाहिए और नहीं तो कभनेक ट्रांस्पोर्ट को बढ़ा प्रिया जाना चाहिए अब हमार पर देने कभनीकेशन कम्मिकेशन एक लुद आपको अप्टी में लुटीप में देखिए अगर आपके जा रहना है अपने पैरेंट्स से साथ है तो कोई एक एसी चंगे पर आपको रुपना पड़ता है ताफो आपके पैरेंश आपको बन्दाते हैं रेड डाइप ऑन में तो रड डाइप पर रुपना होता है अच्छाद एक सिनल सुदे रहे वहां पर आपने देखते हों के सिगनल्स पर रेड डाइटर हमें रुपना होता है तो तो जो रेड डाइट इसका हम पर पडिकुलर मेसेज मिलता है इससे हम समझ जाएं हमें रुणा रहें चया रहा है तो ये जो हो दो यह पर कोई लेडविज नहीं है यह कोई क्या कहना चाह रहा है हमें समझ रहें यह एक ताइप आप ऑफ कम्मुकिशन यह भी हो सकता है जिससे अगर हमारे बड़ में पोई पैस है डॉकी गजरे में पर तो कोई stranger या अजनवी को देखकर वो मौकता है, वो मौकता है, तो हमें पता सब जाता है कि इसके पीछे ज़ूर कोई कारण करना होगा, तो हमें एक information दिता है कि हमारा जो डॉगी है, वो ऐसा react क्यों कर रहा है, तो कोई information जो हमें मिला, वो भी है type of communication, या फिर कोई एसा छोटा वच्चétais अगर बैस करो कि अबर उसको पांी पिना है, तो आखको इशारा करे कि झाधा है कि आछने करको पांप इन पोड़ना है, तो जद चक्अक सब एइन करें के?" तो मीनिक समझ जाता है कि यह नो बता रहा है यह हाई कर रहा है यह यह वी जो ने यह टाइब ऑफ कमिनिकेशन है तो information को एक जगे से दूसरी जगे तक किसी को ऐसे transform करना की जो उसका मीनिक समझ जाता है that is communication तो इंसान जो है वो एक social manager है समाजिक प्राणी है उसको बहुत सारे अपने काम कर रहे के लिए अपनी बातों को दूसरों को समझाना भी होता है तो एक तरीका भी हो सकता है face to face और अगर जब face to face नहीं जा सकते हैं तो हमें दूसरे videos को आवलेबर है उनका फैल लेना पड़ता है तो बहुत समय पहले जो था communication के लिए अपने सुनाभी होता कभूतर को बेज़ा जाता था बहुत हमें पहले या फिर कोड़े पर कोई जो राजय महराजय होते थे एक दूसरे को कुस message करने करना था तो एक आदमी को कोड़े पर बेज़ा जाता था तो मीन साथ नमीकेशन तेहले के टाइम में वैसा था फिर वो डैवलप होता गया होता गया और आज वाड़ें बेज में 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 साथ नमीकेशन पोपत सारे गए तो उसके बाद में जो ले दो रेक्टर लिखना या पत्र लिखना या बस चाट दुआँ बाओं कि आपकी नमें जो रहे है कि वहां हमारे अगर्टों और को अनसे है परेस तक नेम संक कर जाता नहीं आपकोपर अगरा है उसके नम है पटिकुल्टर गाहों वैअं चेनव में पेचीशन आई ट tapझ्या में बहुत चीज़े चेंज हो गई और जो बहुत स्पीड को बहुत बहुत इमिजेट डिलिवर हो जाता है कि अगर एक प्रेस से दूसरे प्रेस्ट पर पेजना होते हो अब कम्मिनिकेशन जो है वो भी वो टाइप का बाट क्लासिफिकेशन उसका किया गया है फर्स इंडिविवर कम्मिनिकेशन और दुसरा है मास्स कम्मिनिकेशन जैसे पर्टिकूलर मुझे किसी एक परसन को बोड़ना है तो या तो मैं उसको कुछ रटने कर देच सकती हूँ या बहुत अजन देच तो उसको पौण करके बोच सकती हूँ तो यामा पर इंडिविशन तक 1% के लिए बात्चित करने के हुआल परसन सादत है और मास्स गमिनिकेशन पत्डब में पूरी जो कब्लिख है उसको को जाना रहा है तो उसको मास्स कम्मिनिकेशन कह सकते हैं अब ये communication जो है, या तो QSS भी पहुंचाना, या तो पूरी community तर पहुंचाना, उसके भी पनगलर medium हो सकते हैं, नो medium हो सकते हैं, एक होता है by print media, और दूसरा होता है by electronic media, तो अब हम पुरा सब print media को सब्जेक हैं, जो modes of communication है, वो दो दैखते हैं, print media और electronic media, अब print media मतलब कोई भ पामवा material, जैसे या तो मैंने letter लेकर दिया, और Indian Posture है, इसमें मैंने डाल दिया, वो आपकी बर्तक होंचा देगा, या तो मुझे अपको कुछ notes वगेरे देना है, या hopes हो सकता है, या फिर कुछ photo copies बना कर देली हो सकती है, तो ये जिनी भी चीज़े जो है, या book, या newspaper, य जो कि एक individual के interest की है, या one-to-one अमरी के शुचुले होता है, वह प्रेंट मीडिया के तुरू, परस्नली बेख सकते है, या फिर अगर नास communication जो हमें मैस्स बिना है, तो हम उसके templates हो सकते है, वह बना सकते है, न्यूसमेपर के अंदर आर्टिकल दे सकते है, अगर दे सकते है तो यह जो हो गया, यह print media हो गया, printing press का शुचुबार 1443 में, जामानी में, जॉन सुरेंब आपने की आता, उसके बाद में जो है print नाम बढ़िया, डाबर बता गया, print print press जो हो है, तो डाबर बता गया, और print media जो है, आज के present form में, अमारे पास में अवेलबल है, और हम बात अवेलेक्रोनिक मीडिया, अवेलेक्रोनिक मीडिया मतलब कोई भी ऐसा डिवाइस जो ट्राट्री से करेक्टेट है, या बैट्री से चलता है, जिसके दूब हमको एक बहुत बड़ी community को, या एज़िवेश्यल परपोस हो सकता है, या सोशल परपोस हो सकता है, या नमारे जिवरी दिवरी के इंटरटीन से रेडिट हो सकता है, या एंटर्लैयमिंट के लिए भी हो सकता है, वह जो है सब कर मुइंके चम्मिकेशन कह राता है, या एक अि дав SC, कहलता है जैसे रेडियो हifornia, आपने गरहों में जेखा होता, अपने रुआदे समें में वक्क्त, पैर सब्सक्राइब करते हैं, उनके पास में रेडियो जलता था, हमारा जो इंडिया का सब्सक्राइब करते हैं, उसका नाम और इंडिया रेडियो है, या अकाश्मानी है, उसके कलर विपलसी के चैनल बने हुए है, और बहुत सारे प्राइब चैनल भी है, तो उसके अकॉर्णिक हम अपने घरों पे बैट कर, पुरी दुनिया से, जामा हमारी रुच्छा हो, वह आपकी ख़बर चुन सकते हैं, और उसमें इंडिटेर्मेंट के प्रोग्राम्स भी आते हैं, मुवीज के गाने अगरे आते हैं, तो यह जो रहा है रेडियो से आप बहुत अच्छे से इंट्रोड्यूस रहें, नेच्छे चारवीजर्ट, पैपिसें जोर्न भी आपकी देते हैं, यहांके आप उसके सॉंग्स या डांस अगरे देते हैं, इंट्रनेशनल दूस देही आप उसमें टाइम पर गंटे अपडेट दे सकते हैं, इतना आज की तारिव में होगी हैं, वह होगत सारे चैनल्स भी अवेलेबर हैं इडिटिसं पर, एडूबेशन के प्र जो की नहीं दूर बढ़नें जा सकते हैं, उनको टेमिशन प्रोग्राम्स के दूर एक ही प्रेस पर बड़कास्ट करके, एडिटिशन बाटरियर पहुचाया जाता है दूसरा सिनेमा, मुवी सोगे रहा परिते होंके, सिनेमा ने बहुत को बताने का मुझे नहीं रहता है, तोकि आपको सब को बता है सिनेमा क्या है, और मुझे बड़े बड़े जो स्ट्रेक्स हैं, सब के पास में अपने चोटे चोटी यूनीट से नावर्ण प्रोड़े होता है, और जो मुवीज है, उस मुवीज में भी कही बार सोचल इसलिशन को भी खडा किया जाता है, और कही बार जो होता है, इस्पेशिन फाफस की मुवीज भी बनाया जाते हैं, अब बार करते हैं हम इंटनेट, इंटनेट को information का super highway करा जाता है, क्यों कि आ तो वह समग जो आपको पहुंचा पाई है विपाउज ओ इन्टनेट जोड़ा होता है और गर्ड की बहुत सारी जहें पर इसका कर्याटिविटी होता है और यह भी जोड है वह फास्टेस्ट मीन्स और कम्मुनिकेशन है आज जब हम वाकरों नुग करें इसको प्लाइट के आस्टरास पर बूब करता है उसको साटलाइट बोलते हैं अब कम्मुनिकेशन को इजी करने के लिए पर्टिकुलर कंट्री ने अपना कम्मुनिकेशन साटलाइट रांच किया है वैसा मैंने को बुरा से सुर्ण राक है है इसके तुम सिगनल्स होते हैं वो पूरे बार्ट में जाते हैं और वहां से ओ सिगनल्स जो जहां पर कहाई चलते हैं वहां पर ब्रोड्कस्टिंग इजीली हम तेख सकते हैं तो यह जो होता रही है, सटिलाइट कर्मिकेशन के रूप पॉस्लिबत होता है हमारे गरों में पीदी पर नाइट चलता कर देखते हैं या तरी पर नाइट को बड़े-बड़े अमोर्ट सारे में चलती हैं हम उसको हमाई गाटर बैट पे देख रहे हैं इसल्र Stunden करे जी तो तो सब होता है, स्टिलाइट डर्मिकेशन के तो उसकी जो लेक्स होती है टांस्वीट करता है, सैंपड करता है रिसीम करता है, और पोग्राम को यह अमरे घर गराथर तक आते हैं वह से सबने बेखा है, आप उसके परवाव भी करते हैं तो जो internet है वो भी हमारा computer पे दूब जूटे काम करता है हमारे mobile store है, हमारे जो smartphone है वो भी सब हमारा communication का fastest means एक लेब जो बहुत popular है आज की तैलिक में तो आज हमने इस chapter में हमारी लेडी रुपी के वाल पॉड़ा क्यारी में, transport और communication को समझा अब आपको स्कूल एक बार गूप में इंटेज स्कड़ी करना है तो ये chapter जो है आपको बहुत अख्ये से समझ में आ जाएगा Thank you